नमस्कार, आप सभी का स्वागत है Star City News में। मैं इस वक्त मौजूद हूँ गोंडा विधानसभा यमुना विहार वार्ड में। इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं आम आदमी पार्टी के वार्ड अध्यक्ष हैं Rinku Shah जी। आइए इनसे सीधे बात करते हैं। Rinku Shah जी, पहले आप आपके बारे में हम बात कर लेते हैं, पहले इंट्रोडक्शन कि आप जो जुड़े हैं इस राजनीति में, इस आम आदमी पार्टी में कब से आपकी शुरुआत हुई थी?
आम आदमी पार्टी में मुझे पाँच से छः साल हो गए जुड़े हुए।
पाँच छः साल हो गए।
हम्म, और
तो मेन कोई मकसद था मतलब आपका इस राजनीति में आने का?
मकसद राजनीति में आने का यही था कि जनता के कार्य करवाए जाएं, जितने एरिए में जो काम हैं।
हम्म।
मैं यमुना विहार बी वन से प्रधान हूँ पिछले पाँच साल से।
अच्छा अच्छा, ओके ओके,
तो उस टाइम पे श्रीदत्त जी एम एल ए थे, तो उनसे जो काम बताए गए हमने उनको, तो उन्होंने वो बहुत बखूबी किए।
जी जी, अच्छा,
जो भी दिल्ली सरकार की जो भी स्कीम आती थी, जो भी काम, जैसे अपना जिम लगवाना, ओपन जिम लगवाना या सड़कें बनवाना, गलियां बनवाना, और उन्होंने जिसे कहते हैं कि अपना अपनी जेब से भी पैसा खर्च करके जो है हमारे ब्लॉक में काम करवाया।
यस सर, जिम अच्छा, हम्म हम्म हम्म। अच्छा, आप- आपने प्रधान के नाते और सोसाइटी के लिए क्या क्या कदम उठाए हैं सर आपने?
प्रधान के नाते जैसे हमारे प्रमोद गुप्ता जी हैं, इनसे भी व्यवहार ठीक है, इनका भी बहुत अच्छा व्यवहार है, काम जो भी बताते हैं करते हैं, ऐसी बात नहीं है।
हम्म
तो आ, मेरी किस्मत ये अच्छी रही कि प्रमोद गुप्ता जी मेरे ब्लॉक में ही रहते हैं, तो इसलिए जो भी जैसे आ, पहले पीली लाइटें थी, वो हट के सफ़ेद लाइटें लगी, तो वो सबसे पहले मेरे बी वन ब्लॉक में लगी।
अच्छा, हम्म, वाइट, वेरी गुड,
और जिम का प्रपोज़ल था तो जिम सबसे पहले मेरे ब्लॉक में लगा।
ओके,
और एक झूले के आए थे, जो पुराने झूले थे लोहे वाले, वो हट के जो प्लास्टिक के झूले लगे, वो भी मेरे ब्लॉक में सबसे पहले लगे।
हम्म, अच्छा,
तो ये था कि दोनों से मेरी ट्यूनिंग अच्छी है अब भी और तब भी थी।
हम्म,
तो थोड़ा सा मैंने इंटरेस्ट लिया एज ए प्रधान, और बाकी इन लोगों को लगा कि हाँ भाई इन्होंने ठीक डिमांड है मेरी, कोई ऐसी गलत डिमांड नहीं थी, तो ईमानदारी से काम किया और जो भी इनको काम बताए गए दोनों तरफ से मेरे काम हुए।
अच्छा, हम्म। मैं सर आपसे पहला सवाल करूंगा, जैसे अभी मेयर जो बने हैं, डिप्टी मेयर शैली ओबराय और आले मोहम्मद जी, सबसे पहले आप सर क्या कहना चाहेंगे उनके बनने के?
मैं सबसे पहले उनको बहुत बहुत शुभकामनाएं और बधाई देना चाहता हूं कि बड़ी मुश्किल से ये चुनाव हुआ और इस चुनाव ने एक देश को बहुत बड़ा संदेश भी दिया है।
बिल्कुल सर, बिल्कुल
जिस तरह से इतनी बड़ी राष्ट्रीय लेवल की पार्टी और एक तुच्छ सी हरकतों पे आ गई, दिल्ली की जनता ने उन्हें नकारा, पंद्रह साल उन्होंने राज किया।
बिल्कुल,
जब जनता को उनका काम पसंद नहीं आया तो उसके बाद एक बदलाव आया।
हाँ जी,
तो बदलाव जब आया तो जिस तरह से आपने अमेरिका में देखा होगा कि ट्रंप जी अपनी कुर्सी नहीं छोड़ रहे थे, उसके बाद कोर्ट के आदेश पे उन्हें छोड़नी पड़ी।
बिल्कुल सर, छोड़ रहे थे, छोड़ने पड़े।
इसी तरह सेम ये दिल्ली एमसीडी चुनाव भी हुआ है।
अच्छा, दिल्ली एमसीडी चुनाव को लेकर बात कर लेते हैं, सेकंड टाइम इस बार चुनाव लड़े सर आम आदमी, और अगर हम यमुना विहार वार्ड को लेकर बात करें सर, दोनों बार यहाँ से प्रमोद गुप्ता जी लड़े और जीते, तो मगर क्या वजह रही सर यहाँ से जो आम आदमी पार्टी दोनों बार यहाँ से असफल रही सर?
जी।
आम आदमी के असफल होने का ज़्यादा कारण मैं मानूंगा कि यहाँ पे जितने भी लोग हैं ज़्यादातर बीजेपी माइंडेड हैं और हम तीन तरफ से मोमडन से घिरे हुए हैं और वो एक मुद्दा जो है वो बहुत बना लिया जाता है कि जी आप ये मान के चलो कि जैसे एक तरह से डराया जाता है कि जी बीजेपी आपको पता है कि हिंदुत्व और राष्ट्रवाद और ज़्यादातर इन्हीं चीज़ों पे वो अपना इलेक्शन लड़ती हैं।
अच्छा अच्छा अच्छा। और चु, ये चुनाव सर बेसिक लोकल इश्यूज पे हैं।
बेसिक जो इनका इशू होता है वो यही होता है कि उस तरीके से फिर जैसे यहाँ पे आप समझ के चलिए यमुना विहार में एक या दो परसेंट मुसलमान है टोटल, तो उसके हिसाब से फिर अगर ये फैक्टर आता है तो इस फैक्टर पे लोग ज़्यादा जाते हैं, जातिवाद पे ज़्यादा जाते हैं।
अच्छा अच्छा। अच्छा, जातिवाद पे सर। तो कामों को लेके मतलब अगर बात करें।
कामों को लेके बात करें तो मिला जुला रिस्पॉन्स है। देखो अगर काम की बात की जाए तो जैसे श्रीधर जी एमएलए थे तो काफ़ी काम करवाए उन्होंने, ठीक है ना, और उन्हीं के कामों को देखते हुए कैमरे लगवाए, वाईफाई लगवाई, जिम लगवाए और सड़कें बनवाई।
ठीक। हम्म।
कोई ऐसी मतलब सड़क नहीं छोड़ी उन्होंने जो ना बनवाई हो।
नहीं चाहिए थी।
तो अब जैसे आपकी सरकार बनी है मेजोरिटी से दिल्ली में और मेयर भी आपके हैं, तो आने वाले समय को लेके अगर बात करें सर तो किस तरह काम होंगे दिल्ली एमसीडी में?
देखिए, अब तक तो जो दिल्ली सरकार केजरीवाल जी की है वो दिल्ली के गरीबों के लिए बहुत अच्छा काम कर रही है।
हम्म।
हालांकि कांग्रेस और बीजेपी उनको बदनाम करने के लिए कई षड्यंत्र रच रही है, लेकिन उन षड्यंत्रों से भी ऊपर उठ के उनके तरफ ध्यान ना देकर केजरीवाल जी की सरकार दिल्ली में बहुत अच्छा काम कर रही है। पहली बार दिल्ली की जनता ने उन पर विश्वास किया, सड़सठ सीटें, ये अब तक के इतिहास में कभी नहीं हुआ।
बिल्कुल। हम्म।
उसके बाद जब काम देखा लोगों ने, उसके बाद आपने देखा हो कि सड़सठ में से बासठ, सत्तर में से बासठ सीट, तो ये इतिहास दोबारा रचा गया।
बिल्कुल सर। बिल्कुल आई हैं। बिल्कुल सर।
और उसके बाद जब बीजेपी और कांग्रेस ने देखा कि भाई कि अगर ये पार्टी ऐसी ही बढ़ती गई तो एक दिन हमारा नामो निशान मिट जाएगा।
हम्म।
तो देखिए, कांग्रेस और बीजेपी कभी एक नहीं हुई, लेकिन जब दिल्ली का बात आती है दोनों के दोनों एक हो जाते हैं।
तो ये एमसीडी पंद्रह साल से इतनी भ्रष्ट हो गई थी, इतना उसमें मतलब ऊपर से लेके नीचे तक इतना ज़्यादा भ्रष्टाचार हो गया। अब पहले वो सारी चीज़ें, अब किसी की कोई आदत है तो वो एकदम से तो छूटती नहीं है।
बिल्कुल सही है।
अधिकारी हैं और नीचे अधिकारी हैं जो भी हैं, जो उनके व्यवहार बना हुआ है, जो उन्होंने सेटलमेंट अपनी कर रखी है, सेटिंग कर रखी है सारी, तो उनको काफ़ी टाइम लगेगा उसको ठीक करने में।
हाँ जी हाँ जी।
क्या बताऊं मैं आपको, एमसीडी में कुछ ऐसी चीज़ें हैं कि जिनका हम भी कुछ नहीं कर सकते। उसमें क्या क्या है कि यमुना विहार में कुत्तों की बहुत समस्या है, बंदरों की बहुत समस्या है, पार्क्स की बहुत समस्या है।
डॉक्टर हैं।
ये तीन चार समस्या ऐसी हैं। कुत्तों की कंप्लेंट करते हैं, वो उठाते हैं, उसकी नसबंदी करके उसको वहीं छोड़ जाते हैं।
अच्छा अच्छा।
अगर कोई कुत्ता किसी को दस बार काट ले तो उसका कोई सुनवाई नहीं है, लेकिन हमने कुत्ते को एक डंडा मार दिया, किसी ने भी जिसको कुत्ते ने काटा, अगर कुत्ते उसने कुत्ते को डंडा मार दिया तो उसे अरेस्ट कर लिया जाता है, उस पर केस बन जाता है।
बिल्कुल सही है। बिल्कुल।
ठीक है, इस चीज़ का कोई समाधान नहीं है। पहली इनका शेल्टर बनना चाहिए।
कोई उनका शेल्टर बनना चाहिए उस तरह का।
अगर कोई कुत्ता बाइट करता है, काटता है किसी को, दस जनों से ज़्यादा अगर किसी कोई कुत्ता किसी को काट लेता है, उसकी कंप्लेंट जाती है आर, और ये सारी चीज़ें आर डब्ल्यू देखेगी।
हाँ जी।
आर डब्ल्यू अगर उस कुत्ते की कंप्लेंट करती है, उसके लिए शेल्टर बनना चाहिए। बंदर हो, कुत्ते हों, उनको उसमें रखा जाना चाहिए और वहाँ उनकी देखभाल करनी चाहिए।
बिल्कुल हाँ। सर एक सवाल मेरा और है, जैसे अभी आपने हाल ही में ही देखा है आबकारी नीति को लेकर जो डिप्टी सीएम पर जो इस समय जो सीबीआई जांच भी हुई सर, कैसा आप देख रहे हैं जी?
देखो, अभी तक आप मेरे से यमुना विहार की बातें कर रहे थे तो एज ए वार्ड अध्यक्ष मैं आपको और प्रधान के नाते मैं आपको यमुना विहार की बातें बता रहा था। अगर आप आगे की पूछते हो तो मनीष सिसोदिया जी पे पहले भी इन्होंने कार्रवाई करी थी, लेकिन जब खूब शोर मच गया, सारी चीज़ हो गई, तो लास्ट में ये पता लगा कि एफआईआर में इनका नाम ही नहीं है, ठीक है ना।
एलिगेशन बिल्कुल।
तो अब जैसे कि ये झुंझल उतार रहे हैं कि एक तो एमसीडी में हारे, दूसरा जो अम्बा अंडा अडानी और मोदी जी के बीच में जो अभी ये केस खुला था, उस पर किसी ने सीबीआई जांच नहीं हुई, कोई जांच नहीं हुई, कुछ नहीं हुआ।
जी।
सारे देश को पता है कि इनकी मिलीभगत है, लेकिन उस पर इन्होंने कोई संज्ञान नहीं लिया, कोई बात नहीं करी। अब बात ये पड़ती है कि एक लाइन खींची हुई है, बिना मिटाए बिना छेड़े उस लाइन को छोटा करना है, तो क्या करना है कि उसके बगल में एक बड़ी लाइन खींच देनी है, ठीक है।
हाँ जी। हम्म।
अब लोगों का इस चीज़ से ध्यान भटकाने के लिए इन्होंने क्या करा, मनीष जी को अरेस्ट कर लिया। अब मनीष जी को अरेस्ट कर लिया, सारी आम आदमी पार्टी लग गई मनीष जी को दिखाने में, और सारी मीडिया जो है वो इसी तरह, कल मैं आज तक पे भी देख रहा था, फंस गए रे मनीष, ये क्या मतलब आप खुद ही एक तंज कस रहे हो, आप कोई खरीदे हो या क्या हो। एक जो क्या कहते हैं स्वतंत्र पत्रकार होता है वो इस चीज़ तरह की बातें नहीं करता।
बिल्कुल।
मीडिया में भी हम देखते हैं कोई एक आधा चैनल छोड़ के, चैनल भी छोड़ो अब तो एक आधा कोई प्रवक्ता छोड़ के जो ईमानदार है उसे छोड़ के बाकी ऐसे बातें करते हैं कि जैसे ये बीजेपी के जो स्पोक पर्सन होते हैं तो बोलने की ज़रूरत नहीं पड़ती,
बिल्कुल। हम्म। ये पहले से प्लानिंग होती है इनकी सब।
सब प्लान होती है। और उनको मतलब अगर आम आदमी पार्टी वाले ने कोई बात भी गई तो वो ऐसे उसको मतलब डिफेंस डिफेंस करते हैं कि जो बैठा होता है बीजेपी का प्रवक्ता उसे बोलने की ज़रूरत नहीं होती, ठीक है ना।
हाँ जी। जी।
तो ये चीज़ें जो है ये तो आप पब्लिक को समझनी पड़ेंगी।
हम्म।
और ये चीज़ें करके जो एक के बाद एक ये बीजेपी कर रही है, ये इससे अपना ही नाम ख़राब कर रही है।
जी सर।
मैं यमुना विहार में रहता हूँ, मेरे बहुत दोस्त हैं जो बीजेपी में भी हैं, लेकिन आज की डेट में बीजेपी के कार्यकर्ता खुद भी शर्मिंदा हैं कि ये गलत हो रहा है। जो भी
और कोई छोटी सी कोई अपील सर देना चाहेंगे आप लास्ट में कुछ जनता को?
अपील यही देना चाहूँगा अपने यमुना विहार वासियों को, अपने देशवासियों को कि ये जो जहर की राजनीति है इससे थोड़ा दूर हो जाएं, अपने देश की तरक्की के बारे में सोचें, अपने बच्चों को पढ़ाई लिखाएं और इन हिंदू मुसलमान सिख ईसाई इस चीज़ से दूर रखें और ज़्यादा से ज़्यादा बच्चों को समझाएं कि ये चीज़ें गलत हैं। क्योंकि ये जो हम अब बीज बो रहे हैं या ये लोग जो बीज बो रहे हैं, ये राजनीति के लिए बोल रहे हैं।
हम्म।
हम, मैंने इसलिए कहा क्योंकि हम भी इसमें इंक्लूड हैं, क्योंकि हमारे बच्चे भी रोज़ न्यूज़ देखते हैं, हमारे बच्चे भी सारी चीज़ें देखते हैं, ठीक है।
बिल्कुल बिल्कुल।
इसलिए मैंने हम कहा कि सभी देशवासी इसमें इंक्लूड हैं।
हम्म। बिल्कुल सर।
अगर मैं अपने बच्चों को समझा रहा हूँ कि नहीं बेटा ये जात पात कुछ नहीं होता, पढ़ाई लिखाई पे ध्यान दो, कल को पढ़ोगे लिखोगे तभी आप आगे बढ़ोगे।
बिल्कुल। आगे बढ़ोगे।
लेकिन फिर भी न्यूज़ देख के, अगर जो बच्चे न्यूज़ देखते हैं, कुछ देखते हैं, उनके दिमाग में क्या चीज़ जा रही है, नहीं अपना राष्ट्र पहले बचाना है, अपना देश पहले बचाना है।
बिल्कुल। बिल्कुल।
देश और राष्ट्र तो पहले है ही है, लेकिन देश और राष्ट्र डंडे उठाने से नहीं बचेगा।
बिल्कुल बिल्कुल।
देश और राष्ट्र बचेगा किताबें उठाने से, नॉलेज बढ़ाने से।
बिल्कुल। हम्म।
हमारे बच्चे वैज्ञानिक बनेंगे तो ही हम आगे बढ़ पाएंगे, पढ़े लिखे होंगे तो ही आगे बढ़ पाएंगे, लाठी तलवारें चलाएंगे तो आगे नहीं बढ़ पाएंगे।
बिल्कुल सर। हम्म।
मैं आपको कितने देश बता सकता हूँ कि जो लाठी तलवारों के दम पे देश के देश ख़त्म हो गए, लेकिन बना नहीं उनका कुछ भी, बर्बाद हो गए।
देश के देश बिल्कुल हो गए। हम्म।
आज आप अपना साथी पाकिस्तान देख लो, सीरिया देख लो, ये सारे, इनमें तो कहीं हिंदू मुसलमान का चक्कर नहीं है, सिर्फ क्या है, तलवार।
पाकिस्तान बिल्कुल। नहीं
जहाँ तलवार उठेगी वो देश कभी तरक्की नहीं पकड़, वो माशरा कभी तरक्की नहीं कर पाएगा, वो हमेशा गर्द में जाए।
कभी तरक्की नहीं। बिल्कुल। छोटी सी कोई अपील अपनी जनता में सर देना चाहेंगे, होली भी आ रही है तो होली पे आपको।
होली देखिए, मैं आर डब्ल्यू ए का उप प्रधान भी हूँ और यमुना विहार में जैसे ब्लॉक वाइज लोग बहुत अच्छी तरीके से मनाने की कोशिश भी करते हैं, भावनाएं रखते हैं और जब आर डब्ल्यू ए इन्वॉल्व हो जाती है तो पूरा परिवार इकट्ठा हो जाता है।
अच्छा। हाँ जी, हाँ जी।
ऐसा लगता है कि भी कि हम परिवार के साथ होली का ये त्यौहार मना रहे हैं और बहुत अच्छा लगता है।
बिल्कुल। हम्म।
नाचते हैं, गाते हैं, झूमते हैं और ये प्रेम भाव आगे भी बढ़ता जाए, इसीलिए।
बिल्कुल। बिल्कुल। धन्यवाद आपका सर, भरत जी समय दिया आपने।